नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। वैसे तो bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधते रहते हैं, उसकी नीतियों की आलोचना करते रहते हैं, लेकिन नीतीश कुमार की पुलिस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बहुत बड़ी फैन है, यानी कि जबरा फैन है। आप कहेंगे ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए क्योंकि bihar police की ओर से बाकायदा इसे लेकर के एक ट्वीट किया गया है, सोशल मीडिया पर पोस्ट किया गया है, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी के गुणगान करने वाले वीडियो शेयर किए गए थे। हालांकि इन सब के बाद bihar police ही खुद विवादों में फंस गई और स्थिति हुई कि bihar police की किरकिरी होनी जब शुरू हुई तो उसके बाद bihar police ने अपने उस पोस्ट को डिलीट कर लिया। तो बाकायदा bihar police के आधिकारिक जो हैंडल है उससे सोशल मीडिया पर यह पोस्ट किया गया और इन सब के बीच एक और जहां नीतीश कुमार केंद्र की मोदी सरकार की आलोचना करने में कभी पीछे नहीं रहते हैं, तो वहीं दूसरी ओर नीतीश कुमार जिनके पास bihar का गृह मंत्रालय भी है और जिसके नीचे bihar police आता है, वही bihar police अब प्रधानमंत्री मोदी के गुणगान में कसीदे पढ़ रही है। दरअसल bihar police का यह विवादों वाला पोस्ट Facebook पर आया है। Bihar police के Facebook के Twitter जो हैंडल है उस हैंडल पर एक सोचे पोस्ट किया गया है और इसके बाद से bihar police की किरकिरी हो रही है। दरअसल यह पोस्ट बाद में डिलीट तो कर लिया गया, लेकिन तब तक बिहार बीजेपी की ओर से इस पूरे के पूरे जो पोस्ट थे इस स्क्रीनशॉट लिया गया और स्क्रीनशॉट लेने के बाद बिहार बीजेपी की ओर से इसे अपने Twitter हैंडल से साझा किया गया, जिसमें यह भी बताया गया है कि bihar police बीजेपी की जबरा फैन निकली है और bihar police बीजेपी की सरकार और प्रधानमंत्री मोदी की फैन है। दरअसल यह पूरा का पूरा जो वाकया हुआ यह 23 अप्रैल यानी कि रविवार को हुआ। 23 अप्रैल रविवार को अचानक से bihar police के Facebook पेज पर एक पोस्ट किया गया। इस पोस्ट में एक गाने का बैनर लगा था जिसमें एक गायक PM Modi को लेकर गीत गा रहा। हालांकि इसमें जो गीत के बोल थे वह गीत के बोल भी बेहद खास थे और यह बोल थे, ए मोदी जी गली गली में शोर। पोस्ट करके लिखा गया कि मेरा अनुज मदन का लाजवाब स्वार। पोस्ट करने के कुछ ही देर के बाद इसे डिलीट कर दिया गया, लेकिन इन सबके बीच bihar में खेला हो चुका था, यानी कि बिहार बीजेपी ने इस पूरे मसले को धर लिया और बिहार बीजेपी की ओर से अपने Twitter पर एक पोस्ट किया गया और उसमें लिखा गया कि bihar police निकली बीजेपी की जबरा फैन, bihar police को भी bihar में भाजपा की सरकार का इंतजार। दरअसल bihar police की ओर से जो अपने Facebook पर यह पोस्ट किया गया था उसमें किसी अनुज मदन का लाजवाब स्वर वाला एक बैनर पोस्ट था, जिसमें ए मोदी जी गली गली में शोर लिखा हुआ यह बैनर था। इसी को लेकर के बिहार बीजेपी ने एक तरीके से कहा जाए तो तंज कसा है और यह कहा है कि Bihar Police भी अब bihar में भाजपा की सरकार का इंतजार कर रही है और Bihar Police भी मोदी जी की जबरा फैन निकली है। हालांकि इन सब के बीच Bihar Police ने तुरंत इस मामले को संज्ञान में लिया और Bihar Police ने इस पोस्ट को लेकर के लिखा है कि सूचित करना है कि आज दिनांक 23 अप्रैल 2023 को सोशल मीडिया सेंटर में कार्यरत एक कर्मी के द्वारा Bihar Police Facebook पेज पर अनधिकृत रूप से एक पोस्ट शेयर किया गया था, जिसे संज्ञान में आते ही डिलीट कर दिया गया। उक्त कर्मी को सोशल मीडिया सेंटर के सभी कार्यों से वंचित कर दिया गया तथा इस संबंध में जांच कर अग्रिम कार्रवाई की जा रही है। दरअसल अगर हम Bihar Police की बात करें तो bihar में जब से डीजीपी के रूप में आर एस भट्टी ने अपना प्रभार संभाला है, उसके बाद से Bihar Police अचानक से सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव हो गई है। चाहे हम सोशल मीडिया के Twitter हैंडल की बात करें या Facebook पेज की बात करें, दोनों जगहों पर Bihar Police के न केवल प्रमुख कार्यक्रम बल्कि जिला स्तर के तमाम जो गतिविधियां होती हैं दैनिक रूप से उसे अपडेट किया जाता है और तमाम तरीके की जानकारी आम लोगों को मिलती है। लेकिन इन सबके बीच अब Bihar Police की ओर से एक ऐसा यह जो कहा जाए कि किरकिरी करने वाला कारनामा कर दिया गया, जिसमें एक और nitish kumar नरेंद्र मोदी सरकार की आलोचना करने से नहीं थकते हैं, तो Bihar Police ने दूसरी ओर नरेंद्र मोदी की तारीफों के पुल बांधने वाले पोस्ट करके नीतीश सरकार को ही किरकिरी के बीच में ला करके छोड़ दिया। और इन सबके बीच अब Bihar Police ने अपने एक कर्मी पर गाज गिराया है और उसी कर्मी को तत्काल इस पूरे मामले में दोषी रूप मानते हुए उसके ऊपर कार्रवाई हुई है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आखिर इस प्रकार से जो सोशल मीडिया सेंटर्स हैं, जहां की Bihar Police का पूरा का पूरा कार्यक्रम चलता है, जहां से पूरी उसकी गतिविधियां संचालित होती हैं और तमाम जानकारियां दी जाती हैं, वहां इस प्रकार की मिस्टेक जो हुई है इसे लेकर के अब किसके ऊपर पूरी तरीके से गाज गिरता है और कौन-कौन इसके लिए नपते हैं, यह भी इंतजार बड़ा होगा। क्योंकि एक तरीके से देखा जाए तो यह nitish kumar की जो सरकार है उसके लिए भी एक तरीके से कहें तो उसकी प्रतिष्ठा को धूमिल करने वाला है।